गुंडल शहर में किराई के मकार में इस्थाई हुए अनन्द पेशे से सिक्षक हैं अनन्द इस्कूल में काफी लोग प्रिय टीचर हैं इस्कूल में पढ़ानी के बाद बाद बच्चों को अपने घर पर ट्यूशन भी पढ़ाते हैं खैन अब तो उनकी शादी हो चुकी है पर जब वह कुमारे थे तब उन्हें अपने किराई के घर में एक बेहत भयानक अनुभा हुआ था एक शाम जब वह अपनी कुरसी पर अराम से बैठ कर सुस्ता रहे थे तब ही अचानक उनके अलमारी का दर्वाजा अपने अप धराम से खुल गया इस अवाज से वह चोग गए उन्हें काफी डर महसूस हुआ चुकी उस शाम वह कोई हवा नहीं चड़ रही थी और घर पर तो वह अकेले ही रहते थे वह उटकर अलमारी का दर्वाजा फिर से बनकर कुर्सी की ओर जाने लगे तब ही उन्हें महसूस हुआ कि किसी ने उनका नाम पुकारा अनन्थ अनन्थ और वह अवाज उस अलमारी के अंदर से आ रही थी इस भायानक खटना से अनन्थ बुरी तरह डर गए उन्हें वही खड़े खड़े पसीने आने लगे और वह बुरी तरह कापने लगे डरते डरते उन्होंने पीछे मुड़ कर देखा तो अलमारी का दर्वाजा धीरे धीरे हिर रहा था जैसे कि अंदर से उसे कोई धक्का दे रहा हो खौफ के मारे कापते हुए अनन्थ थोड़ी देर बाह अजीब नजारा देखते रहे तब ही अचानक अलमारी से गाढ़ा काला धुआ बहार आने लगा यह सब पारलौकी खटनाय देखकर अनन्थ की चीक निकल गए अनन्थ दोड़ कर घर के बहार आ गए और सारी बाते अपने पडोसियों को बताने लगे अनन्थ के पडोसी उनके साथ घर में दाखी लोए और कुन सब ने जब वहाँ देखा तो उसे देखकर सब के होश उड़ गए कमरे के छट पुरी तरह से काली बढ़ चुकी थी अन्मारी के दोनों दर्वाजे उखड़े हुए थी और सारा समार नीचे जमीन पर विखरा हुआ था लोग को समझ पाते इससे पहले ही वहां रखी अनन्थ के साथ साथ अब सभी लोग इस भुतहा अनुभाव से खबरा आ गए और बाहर की तरब भागे कुछ लोगों को भागते भागते एक चीक सुनाई दी चले जाओ सब पर किसी ने पीछे मुड कर देखने की हिम्मत नहीं की इस खौफनाग अनुभाव के कारण अनन्दुरी तरह बिमार पड़ गए अब उस दिन के लिए अपने गाओं पर अपने माता पिता के पास कि वो मकान अंग्रेजों के जमाने की बनीक हवेली को तोड़ कर बनाया गया था कहते हैं कि उस हवेली का मालिक बहुत क्रूर इंसान था और एक बार उसने अपने नौकर को जला कर मार डाला था और उसकी अधिजली लाश उस अलमारी में चिपा दी थी मकान मालिक ने कभी वो अलमारी प्रयों नहीं की थी लेकिन अनंद राजनात के मालने पर उन्होंने वो अलमारी उसे दे दी थी और शायद इसी कारण नौकर की आत्मा नराज हो गई और ये खौपनाग दरामनी घटना घट गई